आज जो फेशियल मैं आपको बता रही हूँ, अगर आपने ये स्टेप पूरा फॉलो कर लिया ना तो आपके चेहरे पे हीरे जैसी चमक आने से कोई रोकेगा नहीं। आपकी स्किन पॉलिश हो जाएगी, लाइट हो जाएगी, ब्राइट हो जाएगी, इसका रिजल्ट तुरंत दिखेंगे। लो दिखाती हूँ मैं आपको। ये देखो, मैंने फेस मतलब नेक को क्लीन किया, नेक के ऊपर का हिस्सा मैजिक है <laughs> कि नीचे का, देखो कितना ज़्यादा फर्क नज़र आया। और यही रिजल्ट आपको मिलेंगे आपकी स्किन पे, तुरंत ही आपके चेहरे पे एक ऐसा Glow आने वाला है, आपकी स्किन हेल्दी हो जाएगी, हर तरह के स्पॉट्स दूर होंगे, स्किन लूज हो गई है, चमक चली गई है, जैसी भी आपकी स्किन प्रॉब्लम है ना, ये facial किए ना तो पार्लर जाना तो भूल ही जाओगे यार।
Hello friends, welcome back to my channel Allahabadi girl Babita Raj. मैं बबीता। फ्रेंड्स आप लोग कैसे हो? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। और आज के वीडियो में हम करेंगे facial, ठीक है। आज के वीडियो में आपको बताऊंगी घर पे बहुत ही कम टाइम में facial करने का। क्या होता है ना, facial का नाम सुनते ही हम सोचते हैं यार बहुत टाइम लगने वाला है और स्टेप बाय स्टेप करना है, फेस पैक बनाना होगा, स्क्रब बनाना होगा, मसाज क्रीम बनाना होगा। जी नहीं, बिल्कुल कम टाइम में बहुत ईजिली मैं बताऊंगी, क्योंकि सर्दियों का मौसम है और सब ठंड की वजह से ना facial नहीं करते हैं और स्किन हमारी डल सी हो जाती है, रूखी हो जाती है, बेजान सी हो जाती है। तो आज जो हम facial करेंगे इस प्लांट से करेंगे और होममेड facial है, इसे आप वीक में दो से तीन बार भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये facial करने के लिए आपको एलोवेरा प्लांट लेना, बट आपके पास नहीं है तो आप मार्केट का ले सकते हो, वैसे हर घर में ये तो है। और इसके खूबी क्या क्या है आप सभी जानते हो, ठीक है। तो इसके फोर स्टेप है, मैं आपको फोर स्टेप बताऊंगी, स्टेप बाय स्टेप आपको देखना है मैं कैसे कर रही हूँ, आप मेरे साथ भी कर सकते हो और बहुत ईजी है, कोई भी टाइम नहीं लगने वाला है और कोई भी रेमेडी आपको बनानी नहीं होगी। सबसे पहले आपको प्लांट लेना लेना है और उसको कट कर लेना है, धुल के साफ कर लेना है। जैसे मैंने धुल के साफ कर लिया, सेम आपको यही करना है, ठीक है। और इसके फोर स्टेप है, मैं आपको आज फोर स्टेप बताऊंगी। फोर स्टेप आप कर लोगे तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा हेल्दी हो जाएगी, एक आपकी स्किन को पोषण मिल जाएगा और आपकी स्किन हाइड्रेट हो जाएगी और जो रूखी बेजान सी है ये प्रॉब्लम आपके साथ नहीं हो। इसे कट कर लेते हैं, ठीक है। इस तरह जैसे मैं कट कर रही हूँ ऐसे से ही आपको कट कर लेना और इसके चार हिस्से आपको बना लेना, क्योंकि जो ये स्क्रब होगा ना, सॉरी ये जो facial होगा इसके फोर स्टेप हैं। पहला स्टेप क्लींजिंग है, स्क्रब है, फेस पैक है, मसाज क्रीम है। तो इस तरह आपको फोर बना लेना है और कोई भी आपको रेमेडी बनानी नहीं है, बस आपको फटाफट मैं बताती हूँ कैसे करना है, ठीक है। और अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, आपको मेरे वीडियो बहुत अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel, ठीक है। पहले हम क्लींजिंग करेंगे, तो यहाँ पे आपको दो से तीन कट मार लेना। ये देखिए जैसे मैंने कट मारा, सेम आपको ऐसे ही कट मार लेना। इसके बाद आपको क्या करना है, और यहाँ पे मैंने एक बाउल लिया, इसमें मैं वन स्पून लूंगी रोज वाटर, तो इसको आपको इसमें डिप कर लेना है। ये देखो जैसे मैंने डिप किया है और फिर इसे आपको पूरे फेस पे क्लींजिंग करनी है।
और पूरे फेस पे इसे ऐसे अप्लाई करना है। इससे क्या होगी, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डीप क्लीन हो जाती है और facial क्लियर रेडी हो जाती है। इसमें आप चाहो तो लेमन जूस भी ऐड कर सकते हो, हाफ स्पून।
और अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है और नींबू आपको सूट करता है तो। और आप कच्चे दूध से भी क्लींजिंग कर सकते हो। ये क्लींजिंग आप रोज़ करोगे ना तो आपकी स्किन बहुत ज़्यादा Glow करेगी और साथ ही साथ दाग धब्बे भी चले जाते हैं। तो कम से कम दो मिनट तो आप ये कर ही लेना।
और
ये स्टेप ना क्लींजिंग आप अपनी स्किन रूटीन में शामिल कर सकते हैं।
दूसरे स्टेप में लिए मैं यहाँ पे एक बाउल ले रही हूँ और इसमें मैं डाल रही हूँ कॉफ़ी पाउडर और ये है वन स्पून लिया है और इसमें मैं हाफ़ स्पून डालूँगी शुगर पाउडर। ये वही चीनी है जो हम खाने में यूज़ करते हैं चाय के साथ, कॉफ़ी में, वही चीनी है। तो आप उसे ले वन स्पून कॉफ़ी पाउडर लेना, हाफ़ स्पून शुगर पाउडर लेना, दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और ये स्क्रब आपकी सारी डेड स्किन को निकाल देगा, आपकी स्किन को क्लीन करेगा, fair करेगा, ठीक है।
इसको भी हम कट कर लेते हैं। फोर स्टेप के लिए मैंने फोर कट किया था, आपने देखा ही था। और अब इसको हम इसमें डिप करेंगे और डिप करके हम पूरे फेस पे स्क्रब करेंगे। तीन मिनट तक करेंगे। देखो यहाँ पे कोई रेमेडी बनाना नहीं है, बहुत जल्दी ये facial हो जाता है। जब जी चाहे कर लो, मतलब वीक में थ्री बार तो कर ही सकते हो। और इस स्क्रब से आपकी स्किन पे एक अलग सा Glow आता है, एक अलग सी चमक आती है बस स्क्रब करने से ही। यहाँ पे हमने जो कॉफ़ी यूज किया है, कॉफ़ी में बहुत सारे पोषक तत्व होते हैं। कॉफ़ी हमारी स्किन को हाइड्रेट करता है, जो हमारी स्किन पे नमी बनी रहती है और साथ ही हमारी स्किन पे जो भी स्पॉट्स होते हैं ना, स्किन टैन हो जाती है, डार्क स्पॉट है, ब्राउन स्पॉट है ना, इसे दूर करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। और इसे आपके अनचाहे बाल भी निकल जाते हैं। इस पर भी मैंने वीडियो बनाया है, तो जाके आप फटाफट उसे भी देख लेना। कॉफ़ी में क्या मिक्स करके लगा ले जो हमारे फेस से अनचाहे बाल, फेशियल हेयर चले जाएँ। और ये तीन मिनट तक करोगे ना तो आपकी सारी डेड स्किन निकल जाएगी और आपकी स्किन पे जो ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स की प्रॉब्लम वो भी चली जाएगी और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा डीप क्लीन होगी, बहुत ही ज़्यादा एक अलग सा Glow आ जाएगा, एक अलग सी चमक आ जाती है स्क्रब से। स्क्रब करने के बाद फेस को क्लीन कर लीजिएगा पानी से, ठीक है। और उसके बाद आपको बनाना है मसाज क्रीम। मसाज क्रीम के लिए भी आपको प्लांट लेके बीच से कट करना है जिससे जेल बड़ी आसानी से निकल जाए। अब यहाँ पे आपको लेना है बादाम ऑयल, क्योंकि सर्दियों के लिए ये ऑयल बहुत ही अच्छा होता है। यहाँ पे आप कोकोनट ऑयल भी ले सकते हो, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई रहती है तो आप यहाँ पे थोड़ा सा ग्लिसरीन भी ऐड कर सकते हो। इसे लेकर के पूरे फेस पे कम से कम तीन मिनट तक मसाज करना है सर्कुलेशन मोशन में। और इसे करने से आपकी स्किन जो ड्राई हो चुकी है, रूखी रहती है, बेजान रहती है, चमक नहीं रहती ना, आपकी स्किन पे एक अलग सी चमक आने वाली है। और यहाँ पे आप थोड़ी सी मलाई भी ले सकते हो, बट आपने बस कोकोनट ऑयल ले लिया, एलोवेरा जेल ही ले लिया ना तो काफ़ी ज़्यादा है, क्योंकि बहुत अच्छी क्रीम बन जाती है। और इसे आपको पूरे नेक पे, फेस पे, और इसे आप डेली भी कर सकते हो। रोजाना सर्दियों में करोगे तो आपकी स्किन मुरझाई सी और ड्राई नहीं रहेगी, रूखापन चला जाएगा।
दो मिनट या तीन मिनट तक इसे प्लांट से मसाज कर लिया ना तो उसके बाद आपको हाथों से करना है स्टेप बाय स्टेप, मतलब स्टेप बाय मतलब जो मेन पॉइंट होता है मसाज का वो करना है, जिससे आपकी झुर्रियाँ, फाइन लाइंस, स्किन लूज हो जाती है, वो प्रॉब्लम नहीं होगी और एक तरह से एंटी एजिंग की प्रॉब्लम भी दूर होगी। जहाँ आपको फाइन लाइन दिखती है कि ज़्यादा है, आपको हल्के हल्के हाथों से मसाज करना है। आपको लग रहा होगा कि मैं बहुत तेज़ हाथ चला रही हूँ, जी नहीं, वो वीडियो को मैंने फास्ट कर दिया, इस वजह से आप लोग को लग रहा और स्किन बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी है। अब यहाँ पे मैं जो फेस पैक बनाऊँगी ना वो मैजिक फेस पैक होगा, उसका रिजल्ट भी आपको तुरंत ही मिलेगा।
तो फिर ये फोर स्टेप है, तो यहाँ भी मैंने बीच से कट कर लिया जिससे जेल बड़ी आसानी से मिल जाए। तो फेस पैक के लिए मैं यहाँ पे जो ऐड करूँगी लेमन पील पाउडर, आप ऑरेंज पील पाउडर भी ले सकते हो, मुल्तानी मिट्टी, चंदन पाउडर भी ले सकते हो। यहाँ मैंने वन स्पून लेमन पाउडर लिया है, इसमें विटामिन सी काफ़ी ज़्यादा और स्किन पे तुरंत ही असर दिखाता है और स्किन को डीप क्लीन करता है। यहाँ पे मैंने जो दही ली है ना, चार पाँच दिन पुरानी खट्टी दही है, बहुत खट्टी दही है, ठीक है, और यही आपकी स्किन को क्लीन कर देगा। और जो फेशियल पार्लर में कराते हो ना, उसका रिजल्ट, उससे अच्छे रिजल्ट आपको मिलेगा, आपकी स्किन को पॉलिश कर देगा। तो आपको फेस पैक भी देखिए, इसको मिक्स किया मैंने और इसी जेल से निकाल निकाल के पूरे फेस पे अप्लाई कर लेंगे। और बहुत ही अच्छा फेस पैक है ये, मैजिक फेस पैक है। अगर आपकी स्किन ड्राई है, रूखी है, आपका कलर डल सा हो रहा है, तो ये फेस पैक आप रोज़ाना यूज करके देखो। जैसे मैं बना रही हूँ, देखो इसमें कोई भी टाइम नहीं लगता है, बस फटाफट कर लोगे। इस फेस पैक को आपको नेक पे भी लगाना है। मैं नेक पे क्यों नहीं लगा रही हूँ, क्योंकि आपको मैं इसका रिजल्ट दिखाऊंगी, क्योंकि आप लोग को मेरे फेस पर रिजल्ट समझ में नहीं आते हैं, इसलिए मैंने नेक को आज छोड़ दिया है। और पूरे अच्छे से इसे अप्लाई कर लेते हैं और उसे सूखने देते हैं। पंद्रह से बीस मिनट लगेगा। जब ये सूख जाएगा, यहाँ देखो सूख चुका है, मैं आपको हटा के दिखाती हूँ उसे हटाते कैसे और इसका रिजल्ट आप खुद देखो। नेक जहाँ मैंने लगाया वहाँ की स्किन और मेरे नेक के नीचे की स्किन में कितना ज़्यादा फ़र्क नज़र आया। क्यों आया? क्योंकि इसमें मैंने जो जो इंग्रेडिएंट्स मिक्स किए थे ना, वो चेहरे पे एक अलग सा निखार लाते हैं। तुरंत ही महंगे महंगे जो पार्लर में हम पैसे खर्च करते हैं ना, वो घर पे ही हम पा सकते हैं। बस नाम होता है पार्लर का। अब यहाँ बहुत लोग कहेंगे यार तू तो मेरा पार्लर ही बंद करा देगी, ऐसा कुछ नहीं है। जिसके पास टाइम नहीं यार, मेरे पास टाइम नहीं हो इसलिए मैं करती हूँ घर पर। आपके पास भी टाइम नहीं है, आपको कहीं जाना तो फटाफट आप कर सकते हो। जब मेरे पास टाइम होगा मैं भी पार्लर के मज़े लूँगी। अब यहाँ पे देखो फेस को मैंने क्लीन कर लिया, ठंडे पानी से मैंने किया। आप चाहो तो गुनगुने पानी का यूज कर सकते हो। फेस पे एक अलग सी चमक आ गई, स्किन इतनी ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी है। अब इसे आप वीक में दो बार कर सकते हो, हर टाइप के स्किन के लोग यूज कर सकते हैं। करने से पहले एक बार फर्स्ट बार पैच टेस्ट जरूर कर लेना। ये देखो नेक और ये देखो।